जिले को दिया डॉक्टर बाबासाहेब अंबेडकर का नाम तो मनुवादियों ने कोहराम मचाते हुए जला दिया मंत्री का मकान। आंध्र प्रदेश के कोनासीमा जिले का मामला। मैं rafique kamdar, Hindustani reporter में आपका स्वागत है। आंध्र प्रदेश में वाईएसआर कांग्रेस पार्टी की सरकार है। पूर्व मुख्यमंत्री, दिवंगत मुख्यमंत्री वाईएसआर के बेटे जगनमोहन मुख्यमंत्री है। इन्हीं की सरकार ने इनके नेतृत्व में गत अप्रैल माह में 13 मई को सरकारी राजपत्र में घोषणा करते हुए आंध्र प्रदेश के लगभग 13 जिलों का नामकरण किया था। नाम पुराने हटा करके नए नाम किए गए। उसी तरह से गत 18 मई को आंध्र के ही कोनासीमा जिले का नाम भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब अंबेडकर के नाम पर स्थानांतरित करने का नोटिफिकेशन निकाला गया। जैसे ही कोनासीमा जिले का नामकरण डॉक्टर बाबासाहेब अंबेडकर के नाम से किया गया और ये सरकारी अनुज्ञप्ति सामने आई, वैसे ही मनुवादियों ने इस जिले में कोहराम मचा दिया। कोहराम मचाने के दौरान इन्होंने विधायक पी सतीश कुमार, जो कि मंत्री भी है, उनके घर पर हमला बोला, उनका मकान जला दिया। हालांकि आपको बता दें, जिस कोनासीमा जिले का नाम डॉक्टर बाबासाहेब अंबेडकर के नाम पर किया गया है, इस कोनासीमा जिले में अनुसूचित जातियों के लोगों की संख्या बहुत ज्यादा है। वहीं 13 अप्रैल को जिन अन्य जिलों का नाम बदली किया गया था, जिसमें एनटीआर, अन्नमैया, अलुट्टी सीताराम राजू, इस तरीके के प्रख्यात और बड़े हस्तियों का नाम जो है 13 जिलों को दिया गया था। अब ऐसे में संविधान के निर्माता, रचयिता, विश्वरत्न, भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब अंबेडकर का नाम देने पर इतनी हसद, इतना विरोध क्यों? जब अन्य प्रख्यात व्यक्तियों के नाम दिए गए उस पर किसी को आपत्ति नहीं, तो फिर इस पर आपत्ति क्यों? क्योंकि मनुवादियों का विरोध ही संविधान को है, इसलिए संविधान के रचयिता भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब अंबेडकर का नाम उनको कैसे हजम होगा। वहीं आंध्र प्रदेश की राजनीति में फिल्म अभिनेता तथा अपनी पार्टी बनाने वाले पवन कल्याण ने वाईएसआर कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधा है और उन्होंने ये फोड़ो और राज करो वाली नीति, इसको कांग्रेस पार्टी जो वाईएसआर है उसको इस नीति के तहत काम करने वाली पार्टी बताया है। अहम मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए वाईएसआर कांग्रेस ने अपनी ही सरकार में ये दांव खेला है, ऐसा पवन कल्याण का आरोप है।